कैसे हो? चलो आज हम लोग बात करेंगे Income Tax की RTP के ऊपर। और जो लोग अगर ग्रुप टू वाले स्टूडेंट्स हैं तो भाई ऑडिट और एसएम की RTP पे डिस्कशन जो है पहले ही शुरू हो चुका है। आपको बहुत सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स मैं दे रहा हूं डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में, प्लीज़ उस लिंक को एक बार चेकआउट कर लीजिएगा, आपको भंडार मिलेगा, भंडार, इतना सारा भंडार कि आप लोग खुश हो जाएंगे। चलिए तो आज हम लोग बात करने वाले हैं किसकी, Income Tax के RTP के क्वेश्चन की, केस स्टडी बेस्ड एमसीक्यू की। और मैं आपको बस एक बात बताना चाहता हूं भाइयों कि भाई Income Tax में ICAI के एमसीक्यूज का लेवल बहुत अच्छा होता है, आप उसे हल्के में ना लीजिए, आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत हो सकती है। ठीक है, ये कस्में खा के जाइएगा। जीएसटी आसान, एसएम ओके ओके, ऑडिट आसान, लेकिन सर Income Tax में भाई साहब ICAI not मेहरबान। चलिए आइए सर बात करना शुरू करते हैं हम लोग सबसे पहले कि क्या क्वेश्चन जो है हमारे पास है। ये लीजिए, तो ये आपकी जो है करंट RTP है और इस RTP के अंदर देखिए क्या लिखा हुआ है। पहला question, objective type question, Mister A age 52 years. पहले तो मिस्टर ए इंडिविजुअल है, एज 52 ईयर्स, सीनियर सिटीजन नहीं है, is a CEO of XYZ enterprise limited, non government company है, नॉन गवर्नमेंट कंपनी है। ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर 1920, एक बात मैं आपको बता दूं, ये मैंने लाइव सेशन लिया था जूम पे और बहुत सारे बच्चों ने इसमें बहुत सारी गलती करी थी। मतलब लगभग मुझे लगता है हमने बस आठ मिनट पहले अनाउंस किया था जूम का लाइव सेशन और लगभग 100-110 बच्चे आ गए थे और उसमें से मैं आपको बता दूं कि 90% बच्चों का ये क्वेश्चन सही नहीं हो पा रहा था, तो इसलिए फोकस कीजिएगा और वीडियो को लाइक तो करते चलिएगा भाई, लाइक करना तो आपका काम है, हमारी फीस है आपके लाइक्स। आ जाइए। During the previous year 1920 he earned a salary of one crore sixty five lakh, एक करोड़ पैंसठ लाख रुपए की, एक करोड़ पैंसठ लाख रुपए की सैलरी मिली है भाई को, खुश हो जाओ। And long term capital gain on sale of listed equity share amounting to rupees one lakh six thousand and five hundred. अच्छा जी, he earn interest of four eight two seven seven eight on savings account. बहुत बढ़िया। अगर आप समझदार हैं तो आप यहाँ पे कुछ चीज़ें मार्क करके चल सकते हैं, जैसे कि ये ए टी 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 ए, क्या बोला मैंने, A T T T A, right. अच्छा जी, ए टी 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 ए के बाद अगर मैं बात करूं सो उसके बाद कुछ और भी इंफॉर्मेशन जो है प्रोवाइड की गई है, देखते हैं क्या इंफॉर्मेशन है वो। He does not receive house rent allowance from his employer. अच्छा जी ठीक है, हाउस रेंट अलाउंस नहीं मिला। Mister A took a loan from State Bank of India on twenty seventh October two thousand seventeen for repairing his house. Repairing word यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो हमें इसको ऐसे एक ब्लॉक में डाल देना चाहिए। At Delhi and paid interest on such borrowing eighty thousand and one lakh fifty thousand towards principal amount. ठीक है जी, एटी थाउजेंड का जो है वो क्या पे किया था, इंटरेस्ट पे किया था। हमें इंटरेस्ट से ही लेना देना होगा क्योंकि रिपेयरिंग का केस है, रिपेयरिंग के केस में प्रिंसिपल की एज सच जो है कोई डिडक्शन नहीं है। ऑब्वियसली हाउस प्रॉपर्टी में तो मिलती ही नहीं है और एटीसी में भी नहीं मिलेगी।
Mister A has made the following payment towards medical insurance premium for health policies taken for his family members. Medical premium for his brother, brother के लिए मेडिकल प्रीमियम पे किया है सर, कोई खास बात नहीं करी आपने, एटीडी में आपको इसकी डिडक्शन जो है वो नहीं मिलेगी। Medical premium for his parents, parents लिखा है यानी कि मम्मी पापा दोनों के लिए मिला के सत्रह हज़ार छः सौ सत्तर रुपये का जो है मेडिकल इंश्योरेंस प्रीमियम पेड है। Medical premium for self and his wife इक्कीस हज़ार रुपये, बाय चेक, बाय चेक दोनों ही बाय चेक है, बहुत ही बढ़िया है सर। उसके बाद he incurred rupees sixty four hundred towards preventive health checkup, sixty four hundred का प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप कराया है। प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप की अपनी लिमिट आपको पता होनी चाहिए कितनी होती है मित्रों, वो होती है रुपीज़ फाइव थाउजेंड। ये कैश में भी चल सकता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है, निकाल लेंगे डिडक्शन हम लोग अगर पूछेंगे तो। He deposited one lakh towards PPF, बहुत बढ़िया। He deposited fifty thousand and two lakh fifty thousand towards tier one and tier two NPS account respectively. Tier one tier two क्या होता है आपको उसमें जाने की जरूरत नहीं थी, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि टीयर टू में डिपॉजिट कराने के बाद डिडक्शन जो है वो किसको मिलती है। ये इस क्वेश्चन का बहुत इंपॉर्टेंट एक पॉइंट था, बहुत ज़्यादा important. He paid rupees five lakh thirty thousand as advance tax. अच्छा जी, पाँच लाख तीस हज़ार जो है उन्होंने एज एडवांस टैक्स पे किया है। His employee deducted T D S of fifty one lakh eighty nine thousand, बहुत ही बढ़िया। He is of the opinion that the balance amount of tax, if any, he will pay on 27 July 2020, that is before the due date of filing of return of income. From the given, from the details given above, choose the most appropriate option to the question given below. सबसे पहले आपसे पूछा जा रहा है compute the deduction available to Mister A under chapter six A for the assessment year 2021। तो सबसे पहले मित्रों आपको डिडक्शन निकालने के लिए बोला गया है, एंड I think deduction निकालने में हम सब लोग जो है बहुत ही आसानी से इस काम को कर पाएंगे। आइए ज़रा डिडक्शन निकालने चलते हैं। लीजिए सर, तो सबसे पहले एटीसी, एटीसी में इन्होंने पीपीएफ में जो है वो अमाउंट डाला है कितना, वन लाख, राइट। पीपीएफ में इन्होंने अमाउंट डाला है कितना, वन लाख। अच्छा जी, एटीसी में मुझे और कोई डिडक्शन तो नज़र नहीं आई थी, सिर्फ एक, एक पीपीएफ ही नज़र आया था। अच्छा जी, then eighty C C D, eighty C C D, eighty C C D national pension scheme tier one पचास हज़ार डाले हैं और वो पचास के पचास हज़ार जो है वो एलिजिबल है। इवन वो आपकी उस वाली लिमिट पे भी एप्लीकेबल है जो एटी सी और एटी सी सी डी पे मिला के लगती थी, राइट। तो वो वन लाख फिफ्टी थाउजेंड की हमारे पास हो गई है। अच्छा, टीयर टू, टीयर टू के लिए भाई साहब एलिजिबल ही नहीं है, क्योंकि टीयर टू में जब इन्वेस्टमेंट कराते हैं तो सिर्फ गवर्नमेंट एम्प्लॉय को डिडक्शन मिलती है, वो भी अंडर सेक्शन एटी सी। टीयर टू में जब आप पैसा डालते हैं तो सिर्फ गवर्नमेंट एम्प्लॉय को डिडक्शन मिलती है, वो भी अंडर सेक्शन एटी सी। अच्छा जी, तो कुल मिला के एटी सी में वन लाख और एटी सी सी डी में वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, तो टोटल वन लाख फिफ्टी थाउजेंड तो ये हो गई हमारे पास। Then eighty D self and spouse, self and spouse, self के लिए कितने जो है पैसे डाले थे इन्होंने एटी डी में, ज़रा देख लेते हैं जल्दी जाके।
हाँ, वन सेवन सिक्स सेवन जीरो, ये तो पेरेंट्स का हो गया। इक्कीस हज़ार प्लस सिक्सटी फोर हंड्रेड आपका था प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप, इक्कीस हज़ार प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप सिक्सटी फोर हंड्रेड, ये आ जाता है जी twenty seven thousand four hundred, but restricted to, restricted to twenty five thousand. Parents seventeen thousand something था, पेरेंट्स seventeen thousand six hundred and seventy. चलिए साहब, पेरेंट्स सेवनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड and seventy, सत्रह हज़ार छः सौ सत्तर लीजिए। अच्छा जी, ये तो हो गई एटी डी। फिर एटी टी टी ए हमने स्पेशल मार्क किया था, यहाँ पे कहीं बच्चों की गलती हुई थी, वो लोग इसको नहीं कर पा रहे थे, वो लोग कंफ्यूज थे कि भाई एटी टी टी ए उनको ध्यान ही नहीं आया बेसिकली। One lakh fifty thousand plus twenty five thousand plus seventeen six seventy, तो यहाँ तक तो हो गया था one lakh ninety two thousand six hundred and seventy. Eighty T T A ten thousand जोड़ दूंगा मैं इसमें, और ये आ जाएगा मेरे पास दो लाख दो हज़ार छः सौ सत्तर। This is the amount of deduction under chapter six है। बहुत सारे स्टूडेंट्स ने क्या गलती करी मैं आपको बता दूं, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने ये गलती करी है कि ये अमाउंट जो है इनका, पहले आपको मैं क्वेश्चन पे ले चलता हूँ, हमारा आंसर ये आ रहा है, किसी का आंसर हो सकता है ये आए, किसी का आंसर हो सकता है ये आए। सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है वो एनपीएस की वजह से हो रही है, नेशनल पेंशन स्कीम की वजह से। ये आंसर उनका आएगा जो नेशनल पेंशन स्कीम में तो आपको डिडक्शन दे रहे हैं डेढ़ लाख रुपए की, क्यों eighty C C D one B को भी वो कंसिडर कर रहे हैं, एक लाख रुपए की डिडक्शन दे रहे हैं, eighty C C D one B को भी वो कंसिडर कर रहे हैं, जबकि साहब टीयर वन में जितना पैसा डाला आपको सिर्फ उतनी डिडक्शन मिलेगी। टीयर वन में सिर्फ और सिर्फ पचास हज़ार रुपये डाले हैं इन्होंने, तो पचास हज़ार की डिडक्शन मिलने वाली है क्योंकि नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, राइट। और यहाँ पे लोग बाग एटी टी डी ए की डिडक्शन लेना भूल गए, इसलिए ये आंसर आ रहा है। यहाँ पे एनपीएस में एक लाख की डिडक्शन ले ली है उन्होंने, आपका आ, साथ में उन्होंने एक काम और कर दिया कि भाई एक लाख की डिडक्शन जो है पीपीएफ में ले ली है, तो इस आंसर पर भी लोग बाग जो है पहुंच रहे हैं, जबकि आंसर जो है वो गलत है। ओके, तो ये तीनों आंसर मेरे हिसाब से गलत हैं। ये आंसर जो है आपका सही है two lakh two thousand six hundred and seventy, जिस आंसर पे हम लोग पहुंचे हैं, एक बार आप लोग चेक भी कर सकते हैं, two lakh two thousand six hundred and seventy. याद रखिएगा क्या किया है स्टूडेंट्स ने कई जगह पे कि भाई पीपीएफ की डिडक्शन यहाँ पे एक लाख ले ली, देन उसके बाद इन्होंने बोला कि भाई एक तो प्रिंसिपल जो था उसकी भी डिडक्शन ले ली यहाँ पे, फिर एटीसी में पचास हज़ार और जोड़ दिए, जबकि प्रिंसिपल की डिडक्शन नहीं मिली थी। मैं आपको मिस्टेक्स बता रहा हूँ कि क्या क्या करी है स्टूडेंट्स ने। उसके बाद बोला जी डेढ़ लाख तो इसका हो गया, फिर पचास हज़ार रुपये की डिडक्शन और ले ली इन्होंने, पचास हज़ार रुपये की डिडक्शन उन्होंने एटी सी सी डी के लिए दोबारा ले ली, बोला कि वन बी में तो पचास हज़ार की अलग से लिमिट होती है, ये दो लाख बन गया। फिर उसके अंदर जो है इन्होंने ये जोड़ दिया Forty two thousand and six hundred seventy, इन दोनों को प्लस करके, और उसके बाद दस हज़ार रुपये जोड़ दिए, किसी ने दस हज़ार जोड़े किसी ने नहीं जोड़े, तो आपके आंसर अलग अलग आ रहे होंगे, लेकिन सर करेक्ट आंसर जो है वो यही है। ये बात आपको समझ आ गई तो भाई साहब मौज है आप लोगों की। देख लीजिए पहले ही कुछ पहले ही एमसीक्यू में क्या धाराशाही कर रहा है आईसीआई, जिनको कॉन्सेप्ट सारे नहीं पता उनसे सर क्वेश्चन नहीं होने वाले। आइए नेक्स्ट मुद्दे पे चलते हैं। Assuming mister A pays rent of rupees sixty five thousand per month for his rented house at Mumbai. अच्छा जी, सिक्सटी फाइव थाउजेंड है, मुंबई में है। To mister C a resident individual, is mister A liable to deduct TDS on such rent? If so what would be the rate and amount of TDS? तो लीजिए साहब, आप लोग मुझे सेक्शन बताएं नीचे कमेंट बॉक्स में, कौन से सेक्शन की बात चल रही है। 194 आई की बात नहीं चल रही है। यहाँ पे स्टूडेंट्स का कहना था कि सर क्योंकि मिस्टर ए का लास्ट ईयर में ऑडिट नहीं हुआ तो इसलिए जो है इनको टीडीएस डिडक्ट नहीं करना। मैं बोलूँगा वो बच्चे अपडेटेड नहीं है क्योंकि उन्होंने सर नया सेक्शन नहीं पढ़ा है। कौन सा सेक्शन है मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। आईसीआई के स्टडी मटेरियल में इसका क्वेश्चन भी आया हुआ है। तो देखते हैं क्या टीडीएस डिडक्ट होना है। देखो मुझे अब फिर से मैं आपको बताता हूँ एमसीक्यू करने कैसे। मुझे ये तो पता है टीडीएस डिडक्ट होना है, अगर मुझे सेक्शन पता है तो। तो सबसे पहले तो मैं नो वाले को हटा देता हूँ। अब टीडीएस किस परसेंटेज से डिडक्ट होना है और कब डिडक्ट होना है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए इन्होंने क्या पूछा है, क्या टीडीएस डिडक्ट होना है, इफ सो अगर हाँ तो what would be the rate and amount of TDS. तो आपको रेट भी बताना है, अमाउंट भी बताना है। अच्छा जी, पाँच परसेंट से होता है ये मुझे पता है। जैसे मुझे पता चला पाँच परसेंट से होता है, मैंने इसको भी कट कर दिया। अब मुझे पाँच परसेंट वाले दो चीज़ें हैं, एक है बत्तीस सौ पचास एवरी मंथ और एक है एक है आपका thirty nine thousand in the month of March. अब आपका जो रेलेवेंट सेक्शन है वो ये बोलता है, सेक्शन नंबर बताइएगा मुझे कमेंट बॉक्स में। वन नाइन्टी फोर आई का बड़ा भाई है, वन नाइन्टी फोर आई का बड़ा भाई है, हिंट दे दिया। अच्छा जी, then yes mister A is liable to deduct TDS at the rate of five percent amounting to thirty nine thousand in the month of March twenty twenty. This is the right answer. अगर आपको याद हो, नया नया सेक्शन आया है, ये ज़्यादा रेंट देने वालों को बोलता है कि भाई आपने भी जो है टीडीएस डिडक्ट करना है, चाहे आपका पिछले साल ऑडिट हुआ हो या ना हुआ हो। लीजिए सर, देन चलते हैं थर्ड क्वेश्चन पे। सेकंड एमसीक्यू काफ़ी आसान था। Third MCQ, what would be the amount of net tax payable for the assessment year 2021। बच्चों की जान निकल गई सर ये क्वेश्चन करने में। आपको नेट टैक्स पेबल जो है वो निकालना है। आइए ज़रा चलते हैं। तो सबसे पहले सैलरी वन करोड़ सिक्सटी फाइव लाख। पहली गलती बच्चों से होने के चांसेस यहाँ पे। सैलरी दे रखी है कि एक लाख पैंसठ, एक करोड़ पैंसठ लाख की मिली है, भाई इसमें से डिडक्शन भी तो मिलेगी अंडर सेक्शन सिक्सटीन, और वो डिडक्शन कितनी होगी, पचास हज़ार। पहली गलती यहाँ पे होती है बच्चों की। Then one crore sixty four lakh fifty thousand. Then इसके बाद हाउस प्रॉपर्टी, दूसरी गलती, हाउस प्रॉपर्टी में लॉस कितना आएगा, मेरे हिसाब से थर्टी थाउजेंड आएगा। क्यों थर्टी थाउजेंड आएगा? इसलिए थर्टी थाउजेंड आएगा मेरे भाई मेरे प्यारे, ऑल दो इंटरेस्ट अस्सी हज़ार का पेड है, लेकिन सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी का केस है और इंटरेस्ट आपने पे किया है उस लोन पे जो रिपेयर पर्पस के लिए लिया था। रिपेयर पर्पस के लिए जब आप लोन लेते हैं उस पर इंटरेस्ट पे करते हैं तो थर्टी थाउजेंड की आपको डिडक्शन मिलती है मैक्सिमम, राइट।
ये मैंने माइनस कर दिया इसमें से, तो ये हो गया one crore sixty four lakh. Please calculation मेरे साथ साथ करते रहिएगा, ट्वेंटी थाउजेंड। अच्छा जी, फिर इसके बाद capital gain, capital gain, capital gain में हमारे पास इनकम थी एक लाख छः हज़ार पाँच सौ, if I am not wrong, एक लाख छः हज़ार पाँच सौ। कहाँ गया कैपिटल गेन का अमाउंट, कहाँ पे लिखा था? ये यहाँ पे लिखा था भाई, हाँ जी, एक लाख छः हज़ार पाँच सौ, if I am not wrong मैंने बोला ही था और सही जवाब क्वेश्चन करा करा के याद ही हो गया है, एक लाख छः हज़ार पाँच सौ। ठीक है। अदर सोर्सेज, इंटरेस्ट था फोर लाख समथिंग समथिंग, अब इसे ये याद नहीं हुआ, समथिंग समथिंग याद हुआ, four lakh eighty two thousand seven hundred and seventy eight, eighty two thousand seven hundred and seventy eight, four lakh eighty two thousand. Please calculation साथ साथ करिएगा, मेरी कैलकुलेशंस भाई थोड़ी सी कमज़ोर हैं, बट आप लोग ये सारे फिगर्स और कॉन्सेप्ट समझते जाइए। एक गलती बच्चे यहाँ पे करने वाले हैं कैपिटल गेन में, बच्चे ये सोच रहे हैं कि सर कैपिटल गेन में हम लोग आ, ये एक लाख छः हज़ार पाँच सौ क्यों लिख रहे हैं, इसमें से एक लाख माइनस क्यों नहीं करके लिख रहे हैं। तो बेटा कैपिटल गेन में टैक्स निकालते समय एक लाख की आपको जो है माफ़ी दी गई है, यहाँ पे तो आपको पूरा ही लिखना पड़ेगा। ओके, देख लेते हैं एक बार, कुछ छूटा तो नहीं है। सैलरी हो गई, हो गई, इक्विटी शेयर्स के गेन हो गया, बिल्कुल हो गया। Four eight two seven seven eight figure देख लीजिएगा एक बार, four eight two seven seven eight कर लिया हमने। मैं ये दो पेज ना डिलीट ही कर देता हूँ, ये परेशान ही कर रहे हैं। अरे आ जाओ पापियो दुष्टो, चलो जी, हाँ जी। सो फिगर था हमारा four eight two seven seven eight, four eight two seven seven eight हमने ले लिया। उसके बाद हाउस प्रॉपर्टी की बात करते हैं तो हाउस प्रॉपर्टी में सर हमें सिर्फ और सिर्फ जो है इसमें से तीस हज़ार की डिडक्शन लेनी थी, वो हमने ले ली है। उसके बाद ये तो डिडक्शन अंडर चैप्टर सिक्स हम पहले से कंप्यूट करके बैठे हैं, एडवांस टैक्स वगैरह की बातें हमें पता है। चलिए तो अब इसका ज़रा मैं टोटल कर देता हूँ जल्दी से। One crore sixty four lakh twenty thousand plus one zero six five hundred plus four eight two seven seven eight, तो is equal to one crore seventy lakh nine thousand two hundred and seventy eight, right. This will be my G T I less deduction under chapter six से। ऑल दो मैंने आपको क्लास में बता रखा है कि प्रॉपरली आप लोग डिडक्शन अंडर चैप्टर सिक्स से कैसे देते हैं, आप वही फॉर्मेट फॉलो कीजिएगा। यहाँ पे मैं कर रहा हूँ क्योंकि मुझे मेंटली पता है कि यहाँ पे वो गलती नहीं होगी जो जीटीआई में से डिडक्शन लेस करते समय हो जाती है, राइट। मुझे एक्सपीरियंस से पता है और ये बात आपको भी पता होगी एक्सपीरियंस से, लेकिन हर बार ऐसे मत कीजिएगा। आप हमेशा नॉर्मल इनकम और income chargeable at special rate को अलग निकाल के करेंगे तो फायदे में रहेंगे। डिडक्शन अंडर चैप्टर कितनी निकली थी? दो लाख दो हज़ार छः सौ सत्तर, जो हमारे लास्ट क्वेश्चन का आंसर था। चेक कर लिया जाए एक बार। हाँ सर चेक कर लिया जाए, दो लाख दो हज़ार छः सौ सत्तर।
ये आ गया साहब हमारे पास one crore sixty eight lakh six thousand six hundred and eight. This is my total income. अब ज़रा ध्यान दीजिएगा, इसके ऊपर गलती होने के चांस है अगर आप डायरेक्टली इसके ऊपर टैक्स निकाल देंगे। इसके ऊपर डायरेक्टली टैक्स नहीं निकालेंगे बेटा। सबसे पहले हम क्या करेंगे, one zero six five double zero, एक लाख छः हज़ार पाँच सौ माइनस एक लाख यानी कि छः हज़ार पाँच सौ, इस पर टेन परसेंट का टैक्स निकालेंगे। ये आपका L T C G on listed equity shares हो गया, कितना आ गया sixty six fifty rupees. Then हमारे पास रिमेनिंग अमाउंट कितना बच गया है, one six eight zero six six zero eight minus one zero six five double zero, ये बच गया हमारे पास one crore sixty seven lakh one zero eight. अब इस पर टैक्स निकालेंगे। इस पर टैक्स बेटा कैसे निकालेंगे, जरा जल्दी जल्दी से देखिएगा। पहले तो बारह हज़ार पाँच सौ हो गया, कम ऑन, फिर उसके बाद बारह हज़ार पाँच सौ के बाद आप एक लाख बारह हज़ार पाँच सौ हो गया, I am sorry, एक लाख बारह हज़ार पाँच सौ हो गया। इसमें से दस लाख माइनस कर दूंगा मैं, इंटू थर्टी परसेंट कर दूंगा, that will be forty seven lakh forty seven lakh ten thousand three hundred and twenty four, right. एक बार दोबारा लिख देता हूँ इसको, four seven one zero zero three two four, four seven four seven one, मैंने इसका थर्टी परसेंट ही निकाला है ना, हाँ ये पॉइंट फोर है, राइट, इसका पॉइंट फोर है, ठीक है। Four forty seven lakh one zero zero three two, one tens hundred thousand ten thousand lakh ten lakh, ठीक है। फोर्टी सेवन लाख का हमारा जो है लगभग टैक्स आ गया, forty seven lakh one thousand and ten thousand and thirty two rupees का हमारा टैक्स आ गया। पॉइंट फोर मैंने यहाँ पे रखा हुआ है अपने पास। अच्छा जी, अब इन दोनों को प्लस कर देते हैं भाई, इन तीनों को बल्कि प्लस कर देते हैं। एक लाख बारह हज़ार पाँच सौ प्लस छः सौ पचास, तो ये आ जाता है मेरे पास four eight two three one eight two point four. Okay, इसके बाद ज़रा हटा दूँ अपनी शक्ल को। इसके बाद सर अगर मैं देखता हूँ तो मेरे पास अब क्या क्या चीज़ें बची हैं। सरचार्ज, सरचार्ज पंद्रह परसेंट लगेगा at the rate of fifteen percent into fifteen percent, so it comes to seven two three four seven seven point three six. Okay, मैं पॉइंट्स को भी, भी कंसिडर करता हूँ चल रहा हूँ, लास्ट में देख लेंगे क्या करना है। अच्छा जी, फिर इसको प्लस कर दिया मैंने, that comes to fifty five lakh forty six thousand six hundred and fifty nine point seven six. अब इसके ऊपर लगेगा cess, health and education cess at the rate of कितना परसेंट, फोर परसेंट, वो आ गया जी मेरा two lakh twenty one thousand eight hundred and sixty six point three nine. अच्छा जी, प्लस कर दिया तो टोटल मेरा आ रहा है Fifty seven lakh sixty eight thousand five hundred and twenty six point one five. Okay, अब इसमें से मुझे माइनस करना है अपना टी डी एस और एडवांस टैक्स, तब जाके जो है मेरा आंसर आ जाएगा। टी डी एस जो है मेरा fifty one lakh eighty nine thousand का था if I am not wrong, और एडवांस टैक्स जो है मेरा फाइव लाख थर्टी थाउजेंड का था। एक बार जल्दी से चेक कर लेते हैं, पेपर में आप लोग ऐसे रिस्क मत लीजिएगा, हमेशा चेक करके कीजिएगा। So five lakh thirty thousand advance tax और fifty one lakh eighty nine thousand का टी डी एस। लीजिए साहब, ये दोनों माइनस कर देते हैं इसमें से, fifty one lakh eighty nine thousand, पाँच लाख तीस हज़ार। तो आंसर जो है वो आ रहा है forty nine thousand five hundred and twenty six point one five. अब इसको sir nearest multiple of rupee ten पे राउंड ऑफ कर दूंगा, तो forty nine thousand five hundred and thirty, this will be my answer, right. आप देख लीजिए बीस मिनट हो चुके हैं मुझे आपसे बात करते करते, और आपका पहला केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन चल रहा है, उसका तीसरा क्वेश्चन चल रहा है। कमाल कर दिया सर आईसीएआई ने, एक तरह से पूरा टोटल इनकम का क्वेश्चन जो है वो आप लोगों से सॉल्व करा रहे हैं। आइए सर देखते हैं हमारा आंसर है कि नहीं। Forty nine thousand five hundred and thirty, forty nine thousand five hundred and thirty. चलिए जी, अब चलते हैं अगले सवाल पे और देखते हैं कि अगले सवाल में हमारे पास जो है वो क्या चीज़ें कवर्ड हैं यहाँ पे। इसी का फोर्थ पार्ट है, compute the amount of interest chargeable under section two thirty four B on account of short payment of advance tax. तो सबसे पहले तो टू थर्टी फोर बी लगता कब है? जब आपका जो एडवांस टैक्स पेड है वो नब्बे प्रतिशत से कम हो जो आपका फाइनल टैक्स निकल रहा है। आपका जो एडवांस टैक्स पेड है वो नब्बे प्रतिशत से कम हो जो आपका फाइनल टैक्स निकलता है। तो आपका जो फाइनल टैक्स निकल रहा था और जब आपका एडवांस टैक्स बनता था उसमें सिर्फ और सिर्फ फोर्टी नाइन थाउजेंड समथिंग का डिफरेंस था जो टैक्स पेबल आया था हमारा forty nine thousand five hundred and thirty का। और अगर आप ध्यान से देखें तो आपने एडवांस टैक्स, आपने एडवांस टैक्स और टीडीएस वगैरह कितना पे कर दिया था, five one eight nine thousand plus five lakh thirty thousand, यानी कि आप लोग fifty seven lakh nineteen thousand का एडवांस टैक्स और टीडीएस गवर्नमेंट के पास पहुंचा चुके थे। आपका बनता कितना था? इतना। क्या आपने इस अमाउंट का नाइन्टी परसेंट पे कर दिया था? Five seven six eight five two eight की अगर मैं बात करूं इंटू नाइन्टी परसेंट तो वो फिफ्टी वन लाख कुछ बनता है। तो येस, मैंने तो नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा ही कर रखा था, तो मेरे ऊपर भाई टू थर्टी फोर बी तो लगना नहीं चाहिए। टू थर्टी फोर बी पूछा है, याद रखिएगा, तो टू थर्टी फोर बी तो मेरे ऊपर लगना नहीं चाहिए। मैं जाता हूँ और देख के आता हूँ कहाँ था वो ऑप्शन। तो इसका आंसर होगा साहब निल। आई होप आपको ये बात समझ आई। तो लीजिए साहब, इक्कीस मिनट लगे हैं मुझे आपके साथ ये करने में, और मैं मैं ऐसा उम्मीद कर रहा हूँ कि आप लोग भी जब ये क्वेश्चन करते या जब एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आएगा तो भाई इतना समय खाएगा। अभी दस नंबर का होगा तो बीस मिनट्स पे लगाना समझ आता है, दस नंबर से कम का होगा तो भाई बीस मिनट्स पे लगाना समझ नहीं आता है, राइट। तो ये देखिए एक तरीके से पूरा टोटल इनकम का क्वेश्चन कराया इन्होंने आपसे, और उसमें से आपसे जो है सवाल पूछ लिए। बहुत बढ़िया बढ़िया। ये था हमारा फर्स्ट क्वेश्चन हमारी RTP का, जिसमें हमने एमसीक्यूज कवर की हैं चार, लगभग ढाई नंबर का एक एमसीक्यू अगर ये दस नंबर का एक क्वेश्चन था तो, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं जल्दी से और देखते हैं एक और धमाकेदार धमाकेदार सवाल फ्रॉम आईसीएआई। भाई आईसीएआई ने सोच लिया है कि छोड़ेंगे नहीं, तो अब सर हम लोग इसको करना जल्दी से शुरू कर देते हैं। और क्या है ये क्वेश्चन ज़रा देखिए। Miss Chanchal aged 45 years, Chandan Sabadan Chanchal Chitwan, provide the following data of her gross receipts for the financial year 1819 and 1920. She is engaged in agency business along with providing service as a tarot card reader. अब आधे बच्चे यहीं धराशायी, सर ये टैरेट कार्ड रीडर जो है वो कौन होते हैं? बेटा जो, चलो ठीक है यार, ऐसे मज़े नहीं लेने चाहिए। बेसिकली आपका भविष्य बताते हैं, कुछ कार्ड्स आपसे चूज़ करवाते हैं, फिर आप जो कार्ड चूज़ करते हैं उसके बेस बताते हैं अब आपके साथ जो है वो ये हो सकता है। सो टैरेट कार्ड रीडर भी हैं चंचल जी, और साथ में जो है वो एक एजेंसी बिजनेस भी चलाती हैं। ये उनके बिजनेस की रिसिप्ट्स हैं, ये उनके प्रोफेशन की रिसिप्ट्स हैं, ये इनकी टोटल ग्रॉस रिसिप्ट्स हैं। During the financial year 1920 she paid an amount of 1,20,000 to a contractor. एक लाख बीस हज़ार रुपये दिए उन्होंने कॉन्ट्रैक्टर बाबू को for polishing her old furniture. She has taken services from renowned interior designers. हमारे शर्मा जी आ गए हैं यहाँ पे। शर्मा जी जानना चाहेंगे आप वीडियो में?
नमस्ते।
ठीक है जी। She has taken services from renowned interior designers for her self occupied residential house property for which she paid 2,50,000. Okay, no problem. ठीक है। Further on 28/5/2019 she sold one commercial property for 50 lakh. The value adopted for stamp duty was 52 lakh. It was purchased for rupees 40 lakh on 28/4/2017. CII भी आपको दे रखे हैं और कहीं ना कहीं हिंट मिल रहा है कि लॉन्ग टर्म ही होगा भाई, 24 महीने वाला क्लॉज आपको याद होना चाहिए। The brought forward long term capital loss from the unlisted share for financial year 1819 is 7,80,000. Brought forward आपको लॉस भी बता रखा है इन्होंने। During the year Miss Chanchal incurred a loss of 70 lakh while trading in the agricultural commodity derivative. आधे बच्चों की बैटरी यहीं पे निकल गई, लेकिन मैं आपको बता दूं, अगर आपने हमारे साथ क्लासेस ली हैं तो आपको पीजीबी की क्लास में एक स्पेकुलेटिव बिजनेस के ऊपर लास्ट में एक लेक्चर मिला था अनएब्जॉर्ब डेप्रिसिएशन से पहले। वहां पे आपको बताया गया था कि देखिए, ये पहले तो मन में सवाल क्या आता है, क्या ये स्पेकुलेटिव बिजनेस है? आंसर is no, ये स्पेकुलेटिव बिजनेस नहीं है। वहाँ पे आपको जो लास्ट हेडिंग पढ़ाई गई थी ट्रेडिंग इन कमोडिटी, वो भी स्पेकुलेटिव बिजनेस नहीं होता, लेकिन वहाँ सीटीटी की रिक्वायरमेंट थी। लेकिन एग्रीकल्चर कमोडिटी डेरिवेटिव में सीटीटी की रिक्वायरमेंट नहीं होती, यानी अगर एग्रीकल्चर कमोडिटी डेरिवेटिव में आपने सीटीटी पे नहीं किया है तो भी हम उसे क्या है, हम उसे आ, हम उसे स्पेकुलेटिव नहीं मानेंगे। बाकी सब कमोडिटी डेरिवेटिव में सीटीटी पे होना ज़रूरी था। आइए, तो ये हमारा एक नॉन स्पेकुलेटिव लॉस है, याद रखिएगा।
Non speculative. अच्छा, from the detail given above choose the most appropriate option to the questions given below. तो सबसे पहले आपसे पूछा जा रहा है क्या चंचल जी को टैक्स ऑडिट करवाना है अपना, क्या चंचल जी को टैक्स ऑडिट करवाना है अपना? आइए जरा देखते हैं। Is Miss Chanchal liable to tax audit under Income Tax Act 1961 for the previous year 1920? तो ये तो पता चलेगा इनकी ग्रॉस रिसिप्ट्स देख के, बिजनेस की अलग और प्रोफेशन की अलग। Total gross receipt exceed 1 crore, नहीं टोटल तो मैं देखनी नहीं। Gross receipt of business, no, as a gross receipt from business और प्रोफेशन are below the specified limit, ये मुझे आंसर बिल्कुल ठीक लग रहा है। Yes, as the gross receipt of the business exceed 50 lakh, ना ना, ये तो लिमिट ही गलत दे रखी है, राइट। तो भाई मेरे हिसाब से तो इनको टैक्स ऑडिट जो है वो नहीं करवाना है। क्यों? इनकी भाई ग्रॉस असेट अगर आप देखें तो वो एक्सीड नहीं कर रही है ना स्पेसिफाइड थ्रेशोल्ड लिमिट से। अब थ्रेशोल्ड लिमिट्स क्या होती हैं आप मुझे बताएं कमेंट बॉक्स में, बिजनेस के लिए क्या होती है और प्रोफेशन के लिए क्या होती है। आइए लेट्स मूव फर्दर। पहला क्वेश्चन हमारा हो गया, दूसरे क्वेश्चन में चलते हैं। What is the total amount of tax to be deducted by Miss Chanchal for previous year 19-20? Chanchal ji को टैक्स कितना डिडक्ट करना है? अच्छा, यहाँ पे मैंने कुछ बच्चों से बात करी तो वो कंफ्यूज हो रहे थे कि यहाँ पे टैक्स लाइबिलिटी मांगी मान मांग मांगी हुई है। नहीं नहीं भाई, यहाँ पे टैक्स लाइबिलिटी नहीं मांगी हुई है, यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं टीडीएस बताओ कितना डिडक्ट करना है चंचल जी ने। तो चंचल जी ने टीडीएस जो है वो डिडक्ट करना ही नहीं है। क्यों नहीं करना है? आप देखिए जो भी पेमेंट कर रहे हैं पर्सनल पर्पस के लिए कर रही हैं, राइट, और पर्सनल पर्पस के लिए कर रही हैं, थ्रेशोल्ड लिमिट से ऊपर नहीं जा रही हैं, यानी जो नया सेक्शन आया आई थिंक 194M वो भी नहीं लग रहा है, तो बिल्कुल भाई यहाँ पे जो है टीडीएस डिडक्ट करने का सवाल ही नहीं उठता है। तो इसलिए इसका आंसर जो होगा वो क्या होगा, निल। जैसे मैं चंचल सुनता हूँ वैसे मेरे दिमाग में नरेंद्र चंचल आ जाते हैं, जो ऐसे गाना गाया करते थे, तूने मुझे बुलाया शेरा वालिए। ओके, एंड फन फैक्ट, आपको एक फन फैक्ट भी बता देता हूँ बीच में कि भाई साहब वो जो गाना है ना, दो गुट पिला दे साखिया बाकी मेरे पे रोड दे, वो गाना भी भाई साहब नरेंद्र चंचल जी ने गाया है। तो कहाँ तो भाई तूने मुझे बुलाया और कहाँ दो गुट पिला दे। एनीवेज आर्टिस्ट आर्टिस्ट है। चलिए साहब, तो total amount tax to be deducted nil है। क्यों भाई? देखो ना, 1,20,000 रुपये कॉन्ट्रैक्टर को दिए ओल्ड फर्नीचर के लिए, 2.5 लाख रुपए इंटीरियर डिजाइनर को दिए self occupied residential house property के लिए। भैया तो कोई बात नहीं, चलता है। आइए नेक्स्ट पे चलते हैं। What is the amount of amount and nature of capital gain chargeable tax in the hands of Miss Chanchal. तो बेसिकली कैपिटल गेन निकाल के बताने आपको चंचल जी को कितने हुए। 50 लाख का इन्होंने सामान बेचा जिसकी स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू जो है वो बावन लाख बावन लाख लगी थी, लेकिन याद रखिएगा 105% वाला क्लॉज, उसके चलते इस 52 लाख की कोई वैल्यू नहीं है, 50 लाख की वैल्यू रहेगी। 40 लाख रुपए जो है कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन थी, उसे हमें जो है क्या करना है, इंडेक्स करना है, into two eighty nine divide by two seventy two.
into two eighty nine divide by two seventy two, और वो आ जाता है forty two lakh fifty thousand. तो ये इनके लिए लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है फॉर श्योर। और कितना है, माइनस कर देते हैं भाई forty two lakh fifty thousand. मुझे पता है तुमने कर लिया होगा, तुम खिलाड़ी आदमी भैया। साढ़े सात लाख, साढ़े सात लाख का लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन लीजिए साहब। तो बहुत ही आसान। अगले मुद्दे पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और वो आता है what is the amount of losses which can be carried forward for assessment year 21-22 assuming that business income is 45 lakh and income from profession is 25 lakh. So ठीक है भाई, 45 और 25 हमारे पास हो गया पूरा 70, तो 70 से तो 70 सेट ऑफ हो जाएगा। ट्रेडिंग इन एग्रीकल्चर कमोडिटी जो था, कमोडिटी डेरिवेटिव, वो हमारे लिए नॉन स्पेकुलेटिव बिजनेस का लॉस मान लिया जाएगा और वो उससे सेट ऑफ भी हो जाएगा। बाकी बचता है हमारे पास क्या, हम्म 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 हाँ बाकी बचता है सर हमारे पास ये सात लाख अस्सी हज़ार का एक ब्रॉड फॉरवर्ड लॉस आ रहा था पिछले साल का, और इस साल का साढ़े सात लाख की इनकम है। साढ़े सात लाख की इनकम कहाँ है, ये जो हमने निकाली लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन। तो साढ़े सात लाख और सात लाख अस्सी हज़ार को हम सेट ऑफ करेंगे, जो तीस हज़ार बच जाएगा मित्रों, वो तीस हज़ार हमारे लिए हो जाएगा कैरी फॉरवर्ड, और वो है आंसर ये थर्टी थाउजेंड। सेक्शन में कंफ्यूज मत होइएगा, सिर्फ और सिर्फ थर्टी थाउजेंड भी अगर आपको समझ आ गया तो आपका आंसर बिल्कुल सही बढ़िया से यहाँ पे मैच कर रहा है। ओके चलिए, तो ये सर हमने बीस नंबर जो है कवर कर लिए Income Tax में इस समय आपके सामने बैठे बैठे। RTP के बारे में दो तीन बातें और बोलना चाहूँगा मित्रों। RTP Income Tax की, जीएसटी की, एसएम की, ऑडिट की, सबकी RTP आपको पूरी पूरी सॉल्व कराई जाएगी। मॉक टेस्ट पर आएंगे वो भी सॉल्व कराए जाएंगे। हम लोग जब भी आपको क्लासेस देते हैं हम लोग कमिटमेंट के साथ देते हैं कि जितने भी क्वेश्चंस icai के वो सारे आपके साथ जो है वो सॉल्व करे जाएंगे, और वो कमिटमेंट फुलफिल भी हो रही है बिल्कुल, राइट। तो चलिए, thank you very much, stay connected, stay, जय हिंद। और हाँ, सीखते रहें क्योंकि सीखना बंद मित्रों तो जीतना बंद मित्रों। बाय बाय मित्रों।